Hi friends, मैं Pavinder Khari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम राहुल पंत जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। विंटेज गेम है, मैं कहूँगा बहुत कमाल की गेम है, शायद आप कहेंगे नहीं, लेकिन कुछ टैक्टिक्स ऐसी होती हैं चेस में जो शायद कभी ना कभी शुरू या उससे पहले भी शुरू हुई होंगी, किस खिलाड़ी के ऊपर आजमाई गई शुरुआत में तो पता नहीं चलता। ज़्यादातर वे खिलाड़ी होंगे जो लेस नोन प्लेयर हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही कोई एक खिलाड़ी थे जो अननोन थे, उनके सामने थे Richard Teichmann. Friends, Richard Teichmann Germany के चेस मास्टर रहे हैं, चेस कंपोजर रहे हैं, चेस पजल को कंपोज करते थे। चलिए शुरू करता हूँ। यहाँ रिचर्ड ने ई फोर के साथ शुरू किया। एक बात ध्यान देने वाली है कि यहाँ ए वन स्क्वायर पर कोई रुख नहीं रखा है, तो इसका मतलब वो पहले वाले जो सामने वाला खिलाड़ी है उसको अंडर प्रेशर लेकर चल रही है कि तेरी इतनी हैसियत भी नहीं है कि तेरे सामने मैं रुक कर रख कर खेलूँ। खैर, डी फाइव का रिस्पॉन्स फिर भी हिम्मत करके उस अननोन खिलाड़ी ने दिया। E takes D five, scandinavian defense, queen takes D five, knight बाहर निकला, क्वीन वापस गई डी एट स्क्वायर पर। देखिए, इसमें प्रॉब्लम यह है कि ब्लैक की डेवलपमेंट कहाँ है, कहीं नहीं है। White अपना नाइट डेवलप कर चुका है, बिशप, चलिए बिशप मैं कह सकता हूँ ब्लैक का भी है, कहीं ना कहीं आ सकता है, और ब्लैक तो कर ही रहा है। नाइट एफ थ्री यहाँ White का मूव आया, bishop G four, knight pin हो गया, बिशप सी फोर, White ने अपना बिशप डेवलप किया, ई सिक्स हुआ, एच थ्री, हटाओ बिशप को, bishop takes F three, queen takes F three, then हुआ सी सिक्स, सी सिक्स, ठीक है, बी सेवन पॉन का डिफेंस भी हो चुका है। डी थ्री यहाँ White ने किया और White ने लगभग अपनी डेवलपमेंट ऑलमोस्ट पूरी कर लिया है। वहीं ब्लैक की बात करूँ तो ब्लैक के पीसेस को कर लगेंगे तीन चार मूव। खैर, यहाँ अब डेवलपमेंट किस तरह से हो पता नहीं क्यों क्वीन एफ सिक्स की ऑप्शन को चुना गया। देखिए, White ने अगर मैं जो छोटी बहुत का छोटी मोटी कमियां कहूँ तो वो ये रही कि White मजबूर था अपनी क्वीन को एफ थ्री स्क्वायर पर लाने के लिए, लेकिन ब्लैक के पास ऐसी कोई मजबूरी नहीं थी। चेस ओपनिंग बेसिक प्रिंसिपल्स में कहा जाता है कि ज़्यादा बेहतर है कि अपने माइनर पीसेस को पहले बाहर निकालने की कोशिश करनी चाहिए, उसके बाद क्वीन की एंट्री होनी चाहिए, क्योंकि क्वीन का सपोर्ट आ जाता माइनर पीसेस के साथ में, वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है। अकेली क्वीन का कर लेगी। ब्लैक ने सोचा होगा क्वीन एक्सचेंज हो जाएगी, मेरा नाइट डेवलप हो जाएगा, डेवलपमेंट की जो इशू है वो भी रिजॉल्व हो चुका होगा, बात भी ठीक है। लेकिन क्वीन जी थ्री करनी किसको है queen exchange. Knight H six, friends ये अनयूजुअल है, यहाँ से नाइट एच सिक्स स्क्वायर पर आया है, क्या करने आया है ये एकदम क्लियर है। लेकिन हाँ, White यहाँ अपनी क्वीन को सी सेवन स्क्वायर पर ले जा सकता है उस प्रॉब्लम से बचने के लिए। खैर, बिशप जी फाइव के ऑप्शन को पहले चुना गया, क्वीन नॉट एग्जैक्टली ट्रैप, लेकिन हाँ क्वीन को परेशान करने की तैयारी है। ब्लैक क्या करे, अपने मूव के साथ चले।
नाइट एफ फाइव, लेकिन उससे पहले क्वीन बच जाएगी और उसके बाद ब्लैक को अपनी क्वीन बचानी होगी। डी फोर, हाँ ये एक ऑप्शन है, हटा दो इसको, नहीं करनी एक्सचेंज। इतनी जल्दी क्वीन एक्सचेंज हो जाती है तो ब्लैक को ब्रीदर मिलता है। खैर क्वीन जी सिक्स, यहाँ थोड़ी सी एक कमी मैं कहूँगा ब्लैक ने अपनी गेम में की। मैं क्यों बोल रहा हूँ अभी गेम में समझ में आ जाएगा। फ्रेंड्स आप यहाँ इस बिशप की पोजीशन को देखिए, किंग के जाने के लिए अगर चेक मिल जाए तो कौन सा स्क्वायर अवेलेबल है, सिर्फ और सिर्फ डी सेवन। और इसी बात का ध्यान यहाँ पर White ने रखा। White ने डायरेक्टली अपने नाइट को रखा बी फाइव स्क्वायर पर। और अगले मूव में क्या थ्रेट है, आप यहाँ चेक देकर रुक को लेने की तैयारी कर रहे हैं। अगर यहाँ से इस गेम को किसी भी रूप में आगे बचाना है तो बेस्ट ऑप्शन नाइट को एफ फाइव स्क्वायर पर लेकर आने की है। और ब्लैक मेरे ख्याल से इस गेम को मेरे हिसाब से ठीक ठाक बचा लेता, क्योंकि अगर यहाँ से ही गेम आगे बढ़ेगी तो पहले तो क्वीन बचानी होगी। क्वीन एफ फोर बिशप पर भी डिफेंस रखना है, इसके अलावा कोई मूव मुझे नज़र नहीं आ रहा। उसके बाद देखिए एच पॉन पुश आगे होता है तो कहीं ना कहीं बिशप ट्रैप होता हुआ नजर आता है, नाइट ऑलरेडी पॉन पर रखा हुआ होगा, तो प्रॉब्लम तो है यहाँ से। चलिए गेम पर चलते हैं। आ, बीच में एक दो मूव हैं जो White को फेवर करते हैं, वो मैं अब एक्सप्लेन करूँगा। यहाँ ब्लैक ने कहा कि यार नाइट सेक्रीफाइस आया है, पता नहीं क्यों कर दिया। देखिए क्यों किया है अब आपको समझ में आ गया होगा। देखिए नाइट सेक्रीफाइस के बाद बिशप यहाँ चेक देने के लिए आएगा। ब्लैक को लगा कि नाइट बीच में लगा लूंगा, लो इस नाइट को क्या प्रॉब्लम है। सी टेक्स बी फाइव के ऑप्शन को चुना गया, लेकिन यहाँ पर रिचर्ड तैयार बैठे थे कि ये नाइट ही तो बीच में लगेगा, क्वीन से इसी नाइट को लो पहले, इसी को एलिमिनेट करो। Queen takes B eight check, मेरे ख्याल से रेजिग्नेशन आ सकता था, लेकिन वो हमारे जैसा खिलाड़ी था, उसे पता ही नहीं उसके साथ क्या हो रहा है। उन्होंने यहाँ किया रुक टेक्स बी एट, then हुआ बिशप टेक्स बी फाइव चेक, और दोनों बिशप्स की मदद से, वैसे White के पास बोर्ड में इस बिशप के अलावा पॉन है बस और कुछ नहीं है, बाकी सब कुछ जा चुका बोर्ड से। रुक ऑलरेडी था ही नहीं, दूसरा रुक गेम में है ही नहीं। और ये हुई चेकमेट। फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी गेम थी, उम्मीद आप लोगों को भी एक छोटी सी आ, तो मिडिल क्लास गेम कह सकता हूँ इसे, पसंद आई होगी आपको। कमेंट सजेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.